हेलो दोस्तों, वेलकम ऑल. हाँ दोस्तों, M P N H M C H O का 2021 के लिए जून सेशन का आपका मेरिट लिस्ट आ चुका है एंड 3 अगस्त को उसका वेटिंग लिस्ट का ज्वाइनिंग भी कंप्लीट हो गया है। दोस्तों आपने देखा होगा हमने एक लाइव सेशन लिया था एक सी एच ओ के साथ जिन्होंने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पार्टिसिपेट किया, उनका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्लियर हुआ एंड उन्होंने ज्वाइनिंग कर लिया है। दोस्तों वेटिंग लिस्ट में उनका नाम था और उनका ज्वाइनिंग हो गया, उनका ट्रेनिंग स्टार्ट हो गया। उन्होंने हमें बताया कि आपको माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत होगी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे। दोस्तों वो उस लाइव सेशन का यही मकसद था कि कोई भी डॉक्यूमेंट आपसे मिस ना हो। तो इस वीडियो में हम देख लेते हैं दोस्तों कि माइग्रेशन सर्टिफिकेट ज़रूरी है क्या, एंड ज़रूरी है तो कहाँ से उसे बनवाएं। तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको पूरा डिटेल में मैं एक्सप्लेन कर दूंगा। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि जैसे ही कुछ नया अपडेट आए आपकी मोबाइल पर नोटिफिकेशन आ जाएगा। दोस्तों जब माइग आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाएंगे तो आपको एक लिस्ट दी जाएगी। उस लिस्ट में आपके तीन सेट बनाने हैं आपको डॉक्यूमेंट के। पहला सेट है यूनिवर्सिटी का सेट। जिस यूनिवर्सिटी से आप कोर्स करेंगे, जो सिक्स मंथ का ट्रेनिंग जिस यूनिवर्सिटी से रजिस्ट्रेशन होगा आपका, उस यूनिवर्सिटी का एक डॉक्यूमेंट सेट बनाना है। सेकंड सेट बनाना है एनएचएम, जो Mp NHM के पास रहेगा आपका डॉक्यूमेंट्स, वो सेकंड सेट एनएचएम को देना है। और तीसरा सेट कॉलेज, जैसे आपका चोइथराम इंदौर आपको मिलता है तो चोइथराम इंदौर कॉलेज के पास आपके डॉक्यूमेंट का एक सेट रहेगा। तो ऐसे तीन सेट्स बनाने हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक बार वो सेट्स बता भी दे-, देता हूँ, वो, वो, वो एक आ, इमेज आ जाएगा आपको कि कैसे आपको वहाँ पे तीन सेट्स बनाने होंगे। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे इमेज थोड़ा क्लियर नहीं है दोस्तों, इसको मैं क्लियरली आपको, आ, टाइप करके अलग से एक फॉर्मेट में बता दूंगा। बट यहाँ पे एक सैंपल के लिए मैंने आपको दिखाया है। ये एक यूनिवर्सिटी सेट होगा, एक एनएचएम सेट होगा, एक कॉलेज सेट होगा। देखिए दोस्तों यहाँ क्लियरली मेंशन लिखा है migration certificate for other university, तो आपका माइग्रेशन सर्टिफिकेट ज़रूरी होगा। दोस्तों मैं कुछ भी डिटेल्स आपसे शेयर करता हूँ, मैं ऑफिशियली ऑथेंटिक प्रूफ के साथ शेयर करता हूँ, इसलिए आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं। यहाँ क्लियरली मेंशन है कि हमें माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत है, ठीक है। अभी दोस्तों यदि आपके पास माइग्रेशन नहीं है तो क्या करें, ये बात आती है। बहुत सारे कैंडिडेट्स के पास टीसी है, बस माइग्रेशन नहीं है। एंड दोस्तों आपको ये भी बता दूं, इस लिस्ट में टीसी का जिक्र कहीं से कहीं तक नहीं है।
कि आपको टीसी सबमिट करना है, क्योंकि ये जो है दोस्तों ये सिक्स मंथ का डिप्लोमा सर्टिफिकेट है, आपको सिक्स मंथ का कोर्स है, यहाँ डिग्री सर्टिफिकेट नहीं है, तो यहाँ टीसी का उन्होंने रिक्वायरमेंट नहीं रखा है। अभी हम देख लेते हैं आप कैसे माइग्रेशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं ऑनलाइन, ताकि माइग्रेशन आपका आठ से दस दिन में आपके घर आ जाएगा, आप उसका प्रिंट आउट निकलवा सकते हैं। यदि घर नहीं आएगा तो आपका माइग्रेशन ऑनलाइन जनरेट हो जाएगा। बहुत ईजी प्रोसेस हो गया है, हम देख लेते हैं। एंड बहुत सारे कैंडिडेट्स का एक क्वेश्चन है कि ए एन एम वाले के लिए माइग्रेशन लगेगा कि नहीं, जी एन एम के लिए माइग्रेशन लगेगा कि नहीं, बी एस सी नर्सिंग के लिए माइग्रेशन लगेगा कि नहीं। तो दोस्तों माइग्रेशन एक कॉमन होता है। माइग्रेशन का मतलब होता है आप एक यूनिवर्सिटी से दूसरे यूनिवर्सिटी में जाने के लिए आपको परमिशन दी जाती है कि आप जा सकते हैं, आपने यहाँ क्वालिफाई कर लिया, आपका कोर्स कंप्लीट हो गया है, आप अब माइग्रेट कर सकते हैं। माइग्रेट का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह जाना। तो एक यूनिवर्सिटी से दूसरी यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेने के उस सर्टिफिकेट को ही माइग्रेशन सर्टिफिकेट बोलते हैं कि you are eligible to migrate. ठीक है, तो देख लेते हैं दोस्तों माइग्रेशन कैसे अप्लाई कर सकते हैं, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। आप देख सकते हैं स्क्रीन पे दोस्तों, यदि एक एग्जांपल आपको दे रहा हूँ, यदि जीवाजी यूनिवर्सिटी ग्वालियर से आपने डिग्री किया है BSc nursing, post BSc nursing और जीएनएम, तो यहाँ पे ऑनलाइन आप अप्लाई कर सकते हैं। तो मेन जो माइग्रेशन होगा वो आपको यूनिवर्सिटी से मिलेगा, कॉलेज से नहीं मिल पाएगा। यदि कॉलेज में आपके रिलीविंग के टाइम पे आ गया होगा तो आपको मिल सकता है, मगर यदि अब आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है तो आपको यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से अप्लाई करना होगा। तो मेन आप पहले ये देखिए कि आपकी यूनिवर्सिटी का नाम क्या है। तो जैसे यहाँ पे यदि आपका जीवाजी यूनिवर्सिटी है तो आप जीवाजी यूनिवर्सिटी से सर्च करिएगा, माइग्रेशन फॉर्म नहीं मिलता है तो मुझे आप मैसेज कर दीजिए, Instagram पे मैसेज कर दीजिए वन टू वन, या फिर कमेंट कर दीजिए, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगा। मैं जितना एफर्ट्स दे सकता हूं आपके लिए दे दूंगा दोस्तों। तो यहाँ पे आप अपना कंप्लीट डिटेल डालेंगे, कौन सा कोर्स था, क्या था, आपका कंप्लीट डिटेल और सबमिट करेंगे, पेमेंट करेंगे तो आपका आठ से दस दिन में, पंद्रह दिन में आपका माइग्रेशन जनरेट हो जाएगा दोस्तों। आपके घर भी आ जाएगा माइग्रेशन, घर नहीं आएगा तो आप ऑनलाइन उसको डाउनलोड करके उसे प्रिंट करवा सकते हैं। तो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों। तो मेन आपको देखना है कि आपका यूनिवर्सिटी कौन सा है। आपका आरजीपीवी यूनिवर्सिटी है तो आरजीपीवी यूनिवर्सिटी का अलग से आप अप्लाई कर सकते हैं पोर्टल पे। उसके डीएवीवी यूनिवर्सिटी है तो डीएवीवी, ग्वालियर यूनिवर्सिटी तो ग्वालियर, जबलपुर यूनिवर्सिटी है तो जबलपुर यूनिवर्सिटी से, फिर भोज यूनिवर्सिटी है तो भोज यूनिवर्सिटी के लिए। तो हर यूनिवर्सिटी के लिए आप यूनिवर्सिटी वाइज सर्च करें गूगल पे तो आपको माइग्रेशन का मिल जाएगा दोस्तों। इसके बाद एंड यदि दोस्तों आपने डीएवीवी से किया है, डी डीएवीवी आपका यूनिवर्सिटी है तो डीएवीवी के लिए भी आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपको अपना कॉलेज सेलेक्ट करना है। जैसे यहाँ पे मैंने एग्जांपल के लिए Arihant homeopathy medical college सेंधवा बड़वानी सेलेक्ट किया है या बी एम एस यदि आपने किया है तो आपको कोर्स आपका सेलेक्ट करना है। कोर्स जो भी आपने किया है वो सिलेक्ट करके आप फॉर्म कंप्लीट करके, फॉर्म फिल करके यदि आगे सबमिट करेंगे, पेमेंट करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन जनरेट हो जाएगा दोस्तों। तो मेन आपको फोकस करना है आपका यूनिवर्सिटी के नाम के हिसाब से सर्च करना है। यदि नहीं मिल रहा है तो ऑफलाइन होगा, ऑफलाइन फॉर्म भर के आप यूनिवर्सिटी में जमा कर सकते हैं। यदि कुछ यूनिवर्सिटीज़ का ऑफलाइन है, मैक्सिमम यूनिवर्सिटीज़ का आपको ऑनलाइन फॉर्म मिल जाएगा दोस्तों। तो यदि आपको किसी यूनिवर्सिटी का नहीं मिल रहा है तो मुझे मैसेज करें Instagram पे, आप मुझे यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं, हम हम मिल के चेक कर लेंगे कौन सी यूनिवर्सिटी का आपका आपने कौन सी यूनिवर्सिटी से आपने diploma G N M A N M या फिर बी एस सी नर्सिंग किया है या पोस्ट बी एस सी नर्सिंग किया है, तो उसे चेक करके हम आपसे डिस्कस कर लेंगे ताकि आप इजीली माइग्रेशन फॉर्म अप्लाई कर सकें एंड माइग्रेशन आपका मिल जाए, ताकि जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होने वाला है उसमें आपको दिक्कत नहीं आए दोस्तों। तो दोस्तों ये था पूरा डिटेल, माइग्रेशन क्यों ज़रूरी है, कहाँ से हमने आपको डिटेल शेयर किया था, हमने ऑथेंटिकल प्रूफ के साथ आपको शेयर कर दिया। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करें ताकि आगे के सारे अपडेट्स आपको मिलते रहें।